कुछ साल पहले एक रामू नाम का लकड़ी तोड़ने वाला था। उसकी हेमा नाम की एक पत्नी थी और दो छोटे बच्चे। हर रोज सुबह रामू उसके नजदीकी जंगल में जाता था और दिन भर लकड़ियां तोड़ा करता था। दोपहर के वक्त वो उसके भोजन का कुछ हिस्सा एक पालतू कुत्ते को भी देता था। शाम को काटी हुई लकड़ियां इकट्ठा बांध के वो उन्हें शहर में ले जाता था। रास्ते में वो कुछ फल तोड़ता था और वो सारे एक साधु को देता था जो जंगल में रहते थे और उनसे शुभकामनाएं लेता था। उसके बाद वो लकड़ियां बेचने के लिए शहर में जाता था। बहुत ही कष्ट लेके काम करने की वजह से वो और उसका परिवार बहुत ही बुरी हालात में जिंदगी जी रहे थे। बहुत मेहनत से वो कमाता था।
क्या सिर्फ पचास रुपए? मस्तान भाई, आज मुझे सौ रुपयों की जरूरत है, मेहरबानी करके मदद कीजिए।
तुम्हें क्या लगा मैं यहाँ दान धर्म के लिए बैठा हूँ? तुम्हारी लकड़ियाँ देखकर मैंने पैसे दिए हैं। और लकड़ियाँ लाओ और ज्यादा पैसे ले जाओ।
कल मुझे किसी भी हालत में आज से भी दुगनी लकड़ियां तोड़नी पड़ेंगी, वरना हम महीने के अंत तक जिंदा नहीं रह पाएंगे। हाय, कैसी है ये जिंदगी।
रामू, तुमने और कुछ पैसे नहीं दिए तो मैं घर का खर्चा कैसे संभालूंगी? दिन भर तुम घर के बाहर रहते हो, तुम्हें नहीं पता मैं कैसे मुंह दिखाती हूँ सबको। दुकानदार, दूध वाला और कई सारे। तुम्हें सचमुच कुछ करना पड़ेगा ज्यादा पैसे कमाने के लिए।
मैं समझ सकता हूं, बस कुछ दिन और सह लो, मैं जरूर रास्ता ढूंढ निकालूंगा बेहतर जिंदगी के लिए। हे भगवान, अब हम क्या करेंगे? सरकार ने जंगलों से लकड़ियां तोड़ना भी अब मना कर दिया है।
रामू, आज हमें कुछ पैसों का इंतजाम तो करना ही पड़ेगा, वरना हम सब भूखे रह जाएंगे। अगर तुम हमें खिलाने के लिए पैसा नहीं कमा सकते तो कम से कम हमें जहर पिलाने के लिए तो पैसा कमाओ। हम सब वो पी के मर जाएंगे। ये ऐसी जिंदगी से तो बेहतर है कि हम सब मर जाएं।
भगवान के लिए ऐसी बातें मत करो हेमा, मैं जरूर रास्ता ढूंढ निकालूंगा। कुछ तो होगा जो मैं कर सकूंगा। मुझे फिर से गांव में जाके कोशिश करनी चाहिए। हे साधु महाराज, मैं हर रोज आपके लिए फल लाया करता था, लेकिन आज मैं आपके पास कुछ मांगने आया हूं। माफ कीजिए मुझे, लेकिन सचमुच बुरी हालत में हूं और कमजोर भी, मेरा परिवार भी पाल नहीं सकता हूं मैं। रामू, मैं तुम्हें एक जादू की मुर्गी दूंगा जो तुम्हारी समस्या दूर कर देगी, जो तुम्हें रोज एक छोटा सा sone ka anda देगी, जिसे बेचकर तुम तुम्हारे परिवार को पाल सकते हो। अच्छा ख्याल रखना उस मुर्गी का, वो तुम्हें हमेशा मदद ही करेगी। हेमा, ये मुर्गी रात के भोजन के लिए नहीं है, ये तो एक जादू की मुर्गी है जो रोज हमें एक sone ka anda देगी। साधु महाराज ने दी है हमें।
तुम बको मत, मुर्गी क्या कभी sone ka anda दे सकती है? साधु ने जरूर तुम्हारा मजाक उड़ाया होगा। दे दो वो मुर्गी मुझे, वैसे भी बहुत दिन हुए हैं मुर्गी का मांस खा के।
नहीं हेमा, कल सवेरे तक इंतजार करेंगे। अगर मुर्गी ने अंडा नहीं दिया तो हम इसे दोपहर में खा जाएंगे।
वो मुर्गी हर रोज sone ka anda देती रही, जिस प्रकार उस साधु ने कहा था, और जल्दी ही रामू अमीर बन गया।
रामू, मुझे जमींदारों से भी बड़ा घर बनाना है।
लेकिन हेमा, इतना पैसा हम लाएंगे कहां से? मुर्गी जो हमें अंडा देती है उससे इतने पैसे नहीं मिलते हैं हमें।
ऐसे कैसे मूर्खपति हो तुम? अगर हर रोज की राह देखेंगे तो शायद नहीं, लेकिन अगर हम सभी अंडे बाहर निकाल सकेंगे उस मुर्गी के पेट से एक ही साथ, तो फिर हम पूरी जिंदगी अमीरी में गुजारेंगे।
बढ़िया सोचा है, मेरे दिमाग में क्यों नहीं आया पहले? अभी काट कर खोल के देखेंगे।
आ, हे भगवान, अंडे नहीं, ऐसे कैसे हुआ? कैसे हुआ?
वो मुर्गी मरने के कारण रामू फिर से लौट गया उसके पुराने हालात में।
<laughs> तुम्हें पालने वाले हाथ ही तुमने खो दिए हैं। अब मुश्किल है। तुम्हारी लालच ही इसके लिए जिम्मेदार है। शायद अब तुमने सीख ले ली है। जाओ, निकल जाओ। तुम्हारी मुश्किल हल करने का मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है।